हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? Chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, हम कर रहे हैं railway group D RRB NTPC के very very most important practice set, जो आपकी नेक्स्ट एग्जाम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सेट है। तो जिन्होंने पिछले सेट नहीं देखे तो आप पिछले सेट भी देख लीजिएगा। चौबीस तक हमने सेट कर लिए हैं, तो आज का सेट नंबर पच्चीस आपके सामने है। तो दोस्तों, इन सेटों के अंदर पिछले एग्जाम में भी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट हुए हैं और नेक्स्ट एग्जाम में भी यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो लास्ट तक अगर आप वीडियो देखेंगे तो सभी क्वेश्चन आपको वीडियो के अंदर ही गारंटी है कि याद हो जाएंगे, क्योंकि एक एक पॉइंट अच्छी तरीके से हम डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नेक्स्ट सेट तभी आपको मिलेगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो दोस्तों, आज का जो फर्स्ट पॉइंट आता है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात बताओ कितना होता है। देखो, ये रेलवे की परीक्षा के लिए तो लाभदायक क्वेश्चन है ही है ही, लेकिन अन्य जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती है उनके अंदर भी ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तीन अनुपात दो। कितना होता है? तीन अनुपात दो भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शक संवत का आरंभ किसके काल में हुआ है? तो शक संवत किसके काल में जारी की गई थी? कनिष्क के काल में। तो कनिष्क के काल में शक संवत जारी हुई है। तो नेक्स्ट आएगा, बिल्कुल बेसिक सा प्रश्न है, क्या बताइए फिर से पूछा जाए, गैलीलियो एक क्या थे? खगोल शास्त्री। तो गैलीलियो क्या थे? एक खगोल शास्त्री। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गुरुत्वाकर्षण नियमों की खोज किसने की थी? न्यूटन ने। किसने? न्यूटन ने। गुरुत्वाकर्षण नियमों के जो आविष्कारक है वो कौन है? न्यूटन है। ठीक है, तो नेक्स्ट आएगा, मानव शरीर में जो आहार है, जो भोजन है, तो कौन सी आंत के अंदर पचता है ये? तो मानव शरीर में जो भोजन है कौन सी आंत के अंदर पचता है? छोटी आंत में। ठीक है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से याद करना। मानव शरीर में भोजन कौन सी आंत के अंदर पचता है? छोटी आंत के अंदर। ठीक है, तो नेक्स्ट आएगा, आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो टाइम पीरियड है वो कितना है? एक अप्रैल उन्नीस सौ बावन। एक अप्रैल उन्नीस सौ बावन आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो समय अवधि है वो है। ठीक है, तो नेक्स्ट आएगा, प्रकाश का अपवर्तन का तात्पर्य। तो प्रकाश का अपवर्तन का तात्पर्य क्या कहलाता है? तो क्या कहलाएगा? एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय प्रकाश की किरण का मुड़ना। क्या बात है? एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, कहने का जो मतलब है ये है कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम का मतलब है एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे में जब प्रकाश की किरण जाती है तो प्रकाश की किरण का उस समय प्रवेश करते समय मुड़ जाना क्या कहलाएगा? प्रकाश का अपवर्तन। ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन क्या कहलाता है? एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय प्रकाश की किरण का मुड़ना। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, सबसे न्यूनतम तरंग दैर्ध्य रंग कौन सा है? तो बैंगनी रंग है। ठीक है, सबसे न्यूनतम तरंग दैर्ध्य रंग कौन सा है? बैंगनी रंग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र कौन सा है? तो नेपाल है भाई, ठीक है ना। विश्व का एकमात्र हिंदू राष्ट्र कौन सा है? नेपाल। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, पौधों में यानी पेड़ पौधों में जो श्वसन से प्रकाश संश्लेषण क्या हो जाएगा? अधिक तेजी से होगा, ठीक है। पौधों में श्वसन से प्रकाश संश्लेषण अधिक तेजी से होता है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस किस के पास होता है? एक तो भारत के राष्ट्रपति के पास, ठीक है, एक राज्य के राज्यपाल के पास, गवर्नर के पास, यानी एक तो भारत का जो प्रेसिडेंट है, एक भारत का सॉरी राज्य का गवर्नर, ठीक है, एक तो राज्य का जो गवर्नर है उसके पास, और एक जो भारत का प्रेसिडेंट है यानी भारत का राष्ट्रपति है उसके पास, ठीक है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार होता है इनके पास, ठीक है, दोनों के पास होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा जंतर मंत्र का निर्माण। तो जंतर मंत्र का निर्माण किसने करवाया था? जय सिंह ने। किसने करवाया था? जय सिंह ने। तो नेक्स्ट प्रश्न आएगा, भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा कहाँ से ली गई? जर्मनी देश से। कहाँ से ली गई है? जर्मनी देश से ली गई है। भारतीय संविधान में आपातकाल की अवधारणा, इमरजेंसी की अवधारणा कहाँ से ली गई? जर्मनी देश से, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का प्रथम विजेता कौन था? तो कौन था? विश्वनाथन आनंद। कौन थे? विश्वनाथन आनंद थे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के प्रथम विजेता, ठीक है ना, जिन्होंने खेल रत्न पुरस्कार जीता है, सबसे पहली बार जीतने वाला विजेता था विश्वनाथ आनंद, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की सबसे पुरानी गुफा। तो भारत की सबसे पुरानी गुफा कौन सी है? भीमबेटका। ये क्या है? भीम बेटिका है दोस्तों, सॉरी भीम बेटिका, ठीक है। तो भीम बेटिका भारत की सबसे पुरानी गुफा है, ठीक है। पूछ सकते हैं आपसे, भारत की सबसे पुरानी गुफा का नाम बताओ, तो भीम बेटिका, ठीक है। तो भीम बेटिका भारत की सबसे पुरानी गुफा है। तो नेक्स्ट है पच्चीस सेट का अंतिम प्रश्न, बंगाल का जो बाघ है वो आशुतोष मुखर्जी को कहा जाता है। किसको कहा जाता है बंगाल का बाघ? तो बंगाल का बाघ कहा जाएगा आशुतोष मुखर्जी, ठीक है। आशुतोष मुखर्जी को बंगाल का टाइगर कहा जाता है। तो सेट नंबर पच्चीस और करते हैं। सेट नंबर पच्चीस का फर्स्ट प्रश्न आता है, बेलूर मठ के संस्थापक कौन थे? कौन थे? स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद क्या थे? बेलूर मठ के संस्थापक। तो नेक्स्ट आएगा, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अकादमी कहाँ पर है? हैदराबाद के अंदर। कहाँ पर है? हैदराबाद में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल अकादमी है, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, भारत के प्रथम संचार उपग्रह का नाम बताओ। तो कौन सा ये? ये है एप्पल, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा आईटीडीसी से क्या तात्पर्य है? इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है। तो इंडियन टूरिज्म जो डेवलपमेंट है कॉरपोरेशन, ये क्या है? आईटीडीसी, ठीक है। आईटीडीसी से तात्पर्य क्या है? इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा मुगलों के विरुद्ध यानी मुगलों का विरोध शिवाजी द्वारा प्रयुक्त रणनीति गुरिल्ला युद्ध से हुआ है, ठीक है। क्या प्रश्न है ये? मुगलों के विरुद्ध शिवाजी द्वारा प्रयुक्त रणनीति कौन सी थी? गुरिल्ला युद्ध, ठीक है। कौन सी थी ये नीति? गुरिल्ला युद्ध थी, ये मुगलों के विरुद्ध थी शिवाजी ने जो चलाई थी, ठीक है ना। आपसे पूछ लेंगे गुरिल्ला युद्ध नीति किसने चलाई, जो रणनीति थी ये शिवाजी ने, ठीक है, मुगलों के विरुद्ध चलाई थी ये। तो नेक्स्ट प्रश्न आएगा, पेशवा बाजीराव प्रथम द्वारा जो मुदे जो बुंदेलखंड है वो नहीं जीता गया था, ठीक है। तो पेशवा बाजीराव प्रथम के द्वारा बुंदेलखंड नहीं जीता गया था, ठीक है। तो मानव नेत्र के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी हो जाएगी? पच्चीस सेंटीमीटर। तो पच्चीस सेंटीमीटर मानव नेत्र के लिए यानी मानव की आंख के लिए स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी है पच्चीस सेंटीमीटर। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो ये किया था न्यूलैंड ने। किसने? न्यूलैंड ने किया था तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण, ठीक है। तो मादा एनोफेलिज मच्छर शीत ज्वर के परजीवी को क्या करेगा? संप्रेषित। क्या करेगा? संप्रेषित करेगा। मादा एनोफिलीज मच्छर शीत ज्वर के परजीवी को क्या करेगा? संप्रेषित, ठीक है, संप्रेषित करता है ये मादा एनोफिलीज मच्छर शीत ऋतु यानी जो शीत ज्वर है उसके परजीवी को, ठीक है, संप्रेषित करता है। तो नेक्स्ट आएगा, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने में चंद्रमा को लगभग कितना दिन लगता है? तो चंद्रमा को दिन लगता है सत्ताईस पॉइंट आठ दिन। कितने दिन? सत्ताईस पॉइंट आठ दिन लगते हैं पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने में चंद्रमा को, चांद को, ठीक है। कितने दिन लगते हैं? सात पॉइंट आठ। तो नेक्स्ट आएगा अंकलेश्वर। तो अंकलेश्वर तेल क्षेत्र कौन से राज्य में ये कौन से राज्य का है? गुजरात का, ठीक है। कर्नाटक राज्य में चंदन के घने क्या है? जंगल है। तो कर्नाटक राज्य में चंदन के घने क्या है? जंगल, ठीक है ना। फॉरेस्ट सबसे ज्यादा चंदन के कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा नर्मदा बचाओ अभियान के नेता कौन थे? मेधा पाटेकर। नर्मदा बचाओ अभियान के नेता मेधा पाटेकर, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, नेक्स्ट आएगा, काकड़ा पार योजना का संबंध बताओ किससे है? तो ये था गुजरात से, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, अन्य प्रतियोगी परीक्षा में भी पूछा गया प्रश्न है और नेक्स्ट एग्जाम में भी ये प्रश्न क्या पता दोबारा से पूछ लें। भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर कब प्रारंभ किया गया था? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर कब जारी हुआ था? 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है, शालीमार बाग की स्थापना किसने की थी? तो जहांगीर ने। जहांगीर ने शालीमार बाग की स्थापना की थी। तो दोस्तों नेक्स्ट सेट देखते हैं। तो नेक्स्ट जो सेट वो है पच्चीस तो हो गया, छब्बीस भी हो गया, सत्ताईस सेट आ गया, ठीक है। तो सत्ताईस सेट का फर्स्ट पॉइंट आता है आपके सामने, सोन उत्तर की ओर बहने वाली क्या है? नदी है, ठीक है ना। सोन कौन सी दिशा में बहती है? उत्तर की दिशा में बहने वाली नदी है सोन नदी, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा, तत्वों के परमाणविक भार को ए एम यू में क्या किया जाता है? व्यक्त किया जाता है। किस में दर्शाया जाता है तत्वों के परमाणविक भार को? तो ए एम यू के अंदर दर्शाया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा शुंग वंश की स्थापना। तो शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? पुष्यमित्र ने। किसने की थी? पुष्यमित्र ने शुंग वंश की स्थापना की थी। तो नेक्स्ट और आएगा क्वेश्चन, सातवाहन का संबंध। तो सातवाहन का संबंध वर्तमान के आंध्र प्रदेश से है। तो सातवाहन का संबंध वर्तमान के आंध्र प्रदेश से है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा, जो कुद्रेमुख है वो कहाँ पर है? कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर स्थित है ये? कर्नाटक के अंदर। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, बलराम की पत्नी का नाम बताओ। तो बलराम की पत्नी का नाम क्या था? रेवती। क्या नाम था? रेवती। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, जम्मू कश्मीर भारत का एकमात्र राज्य है जो केसर का क्या करता है? उत्पादन करता है। आपसे पूछ लेंगे भारत के कौन से राज्य में केसर का उत्पादन होता है? तो जम्मू कश्मीर के अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा, जो नाथुला दर्रा है वो कौन से राज्य में है? तो ये है सिक्किम राज्य के अंदर। सिक्किम राज्य में ना, नाथुला दर्रा बनाई गई है। तो नेक्स्ट प्रश्न है, जो मुद्रास्फीति है वो सबसे अधिक ऋणी के लिए क्या हो जाएगी? लाभदायी। तो सबसे अधिक ऋणी के लिए लाभदायी मुद्रास्फीति होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के राष्ट्रीय गान को गाने का निर्धारित समय सभी को पता होगा, बावन सेकंड के अंदर भारत का राष्ट्रीय गान गाने का जो समय है यानी टाइम अवधि है बावन सेकंड। तो नेक्स्ट है हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र उदयंत जो मारतंड है ये क्या है, एक साप्ताहिक पत्र है, ठीक है। तो हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र साप्ताहिक पत्र है, ठीक है, ये है उदयंत मारतंड, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मंगोल शासक कौन था? तो कौन थे ये? चंगेज खां भारत का, यानी भारत पर आक्रमण आक्रमण करने वाला, हमला करने वाला पहला मंगोल शासक। मंगोल शासक पूछे आपसे पहला, तो चंगेज खां, जिन्होंने 1221 में क्या किया था, भारत पर आक्रमण किया था सबसे पहले। तो नेक्स्ट आएगा आगा खां। तो आगा खां पैलेस कौन से राज्य में है? तो महाराष्ट्र में, ठीक है। तो नेक्स्ट है नंदी हिल्स। तो नंदी हिल्स कौन से राज्य में पड़ता है? कर्नाटक के अंदर पड़ता है, ठीक है। तो स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने, ठीक है। गुरु अर्जुन देव ने स्वर्ण मंदिर को बनवाया है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा मालती माधव के लेखक कौन है? तो यह भवभूति। कौन है? भवभूति मालती माधव के लेखक हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है, तो नेक्स्ट है जो बीजक के लेखक पूछा इसने, तो बीजक के लेखक कौन है? कबीरदास। तो बीजक किसने लिखी? कबीरदास ने, ठीक है। तो नेक्स्ट है सेट नंबर अट्ठाईस। तो सेट नंबर अट्ठाईस का फर्स्ट प्रश्न आता है, गोवा राज्य महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के न्यायिक अधिकार क्षेत्र में आता है। ये प्रश्न कैसे बनेगा? गोवा राज्य कौन से न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में आता है? तो न्यायिक अधिकार क्षेत्र में आएगा ये महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के, ठीक है। तो महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के न्यायिक अधिकार क्षेत्र में आता है गोवा राज्य, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा प्रजनन शक्ति में कमी विटामिन ई की कमी के कारण होता है, यानी प्रजनन शक्ति में कमी पूछा इसने, जो प्रजनन शक्ति है उसमें कमी कौन से विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ई की कमी से, ठीक है। क्या कारण है प्रजनन शक्ति में कमी होने का? विटामिन ई की कमी होना, ठीक है। तो ज्वार भाटा सबसे ऊंचा तब होता है जब वो सूर्य चंद्रमा पृथ्वी एक रेखा में होते हैं। तो ज्वार भाटा है सबसे ऊंचा कब होता है? जब सूर्य चंद्रमा पृथ्वी क्या हो जाएंगे? एक रेखा में, ठीक है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है हजरत बल। तो हजरत बल मस्जिद कहाँ पर है? तो हजरत बल मस्जिद है ये श्रीनगर में, ठीक है। हजरत बल मस्जिद कहाँ पर है? श्रीनगर के अंदर। 20 अगस्त सद्भावना दिवस के रूप में मनाई जाती है? तो 20 अगस्त की तारीख सद्भावना दिवस के रूप में मनाई जाती है। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है काबुई जनजाति। तो काबुई जनजाति मणिपुर की है। कहाँ की है? मणिपुर की। तो नेक्स्ट आएगा राणा सांगा। बिल्कुल बेसिक सा प्रश्न है क्योंकि अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में भी काफ़ी बार रिपीट हुआ क्वेश्चन है ये राणा सांगा। तो राणा सांगा मेवाड़ का शासक था, ठीक है। तो राजा राम मोहन राय को अंग्रेजों ने भारत का क्या कहा है? आधुनिक नक्षत्र। आधुनिक नक्षत्र किसको कहा है? राजा राम मोहन राय को। किसको कहा गया है? आधुनिक नक्षत्र। क्या ये नक्षत्र, ठीक है। किस किसको बोला है ये? राजा राम मोहन राय को, ठीक है, अंग्रेजों ने कहा है। तो नेक्स्ट है वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो ये पुरस्कार है दोस्तों परमवीर चक्र। कौन सा है? परमवीर चक्र। तो नेक्स्ट आएगा पल्लव राजाओं की राजधानी। तो पल्लव राजाओं की राजधानी कांचीपुरम। कौन सी थी? कांचीपुरम थी। तो पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह। तो पुराणों की संख्या कितनी होती है? अठारह होती है। कुक्का आंदोलन किससे संबंधित है? तो कुक्का आंदोलन राम सिंह कुक्का ने किया था, ठीक है। किसने किया था? राम सिंह कुक्का ने। तो विषुवतीय क्षेत्र में सब सबसनीय वर्षा होती है। आपसे पूछ लेंगे विषुवतीय क्षेत्र में कौन सी वर्षा होती है? सवनीय, यानी सवनीय वर्षा होती है, ठीक है। तो सवनीय वर्षा विषुवतीय क्षेत्र में होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा पृथ्वी तथा चंद्रमा के कक्ष तलों में पाँच डिग्री का क्या हो जाएगा? झुकाव। पृथ्वी और चंद्रमा के कक्ष तलों में पाँच डिग्री का क्या हो जाएगा? झुकाव हो जाएगा। तो नेक्स्ट आएगा टोक्यो विश्व का सबसे अधिक क्या है? महंगा शहर। आपसे पूछ लेंगे विश्व का सबसे महंगा शहर। तो विश्व का सबसे महंगा शहर क्या है? टोक्यो। टोक्यो किसकी राजधानी है? जापान देश की राजधानी है। तो नर्मदा नदी गुजरात की जीवन रेखा। तो नर्मदा नदी कौन से राज्य की जीवन रेखा है? गुजरात राज्य की। तो करबला इराक में स्थित है। करबला कहाँ पर है? इराक में। स्लेट सेल का रूपांतरित रूप है। तो स्लेट क्या है? सेल का रूपांतरित रूप है, ठीक है। तो हमने कितने सेट कर लिए? तो ये अट्ठाईस हो गया, ठीक है। तो अट्ठाईस के बाद उनतीस और देख लेते हैं। अट्ठाईस के बाद उनतीस सेट।
तो उनतीस सेट आता है, शक्ति स्थल कहाँ पर है? तो शक्ति स्थल दिल्ली में है। कहाँ पर है? दिल्ली के अंदर। लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन लोकसभा के सदस्यों के द्वारा किया जाता है, ठीक है ना, बिल्कुल बेसिक सी नॉलेज है तो। तो नेक्स्ट आएगा, दंडित चालक का आविष्कार कौन है? किसने किया था दंडित चालक का आविष्कार? तो ये किया था बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दंडित चालक की खोज की थी, ठीक है। दंडित चालक की खोज किसने की? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। तो नेक्स्ट आएगा जो डिफेंडिंग इंडिया के लेखक, तो डिफेंडिंग इंडिया के लेखक कौन है? जसवंत सिंह। जसवंत सिंह डिफेंडिंग इंडिया के लेखक हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है जो अमजद अली खां का संबंध पूछा इसने, किससे था? सरोद से। किससे था? सरोद से जो अमजद अली खां का संबंध रहा है। तो नेक्स्ट आएगा साधारण कार्बन स्टील में कार्बन तथा क्या पाया जाएगा? लोहा पाया जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है जूल किसकी इकाई है? ऊर्जा की, ठीक है, जूल ऊर्जा की इकाई है। तो नेक्स्ट है भारत की प्रथम नियमित जनगणना वायसराय के काल में हुई। तो कौन से वायसराय के काल में हुई थी? तो भारत की नियमित जनगणना कौन से वायसराय के काल में हुई है? लॉर्ड रिपन के काल में, ठीक है। चंद्रमा का एक दिन पृथ्वी के चौदह दिवस के बराबर होता है। तो चंद्रमा का एक दिन पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है? चौदह दिवस के बराबर होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा अशोघोष किसके दरबार में था? कनिष्क के दरबार में। तो इसे नेक्स्ट दिया है बर्फ की सर्वाधिक मात्रा पृथ्वी पर अंटार्कटिका में पाई जाती है। कहाँ पर पाई जाती है बर्फ की सर्वाधिक मात्रा? पृथ्वी पर अंटार्कटिका में, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा भूमध्य रेखा पर दिन की अवधि कितनी होती है? बारह घंटे। तो बारह घंटे भूमध्य रेखा में दिन की समय अवधि है, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान। तो सबसे कम वर्षा होती है भारत में लेह के अंदर, ठीक है। एक घंटे के समयांतर के लिए देशांतर दूरी कितनी आएगी? पंद्रह डिग्री। कितनी? पंद्रह डिग्री एक घंटे के समयांतर के लिए देशांतर है जो दूरी में रहेगी पंद्रह डिग्री, ठीक है। तो नेक्स्ट है जो राजत्व सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो राजत्व सिद्धांत का प्रतिपादन किया था बलबन ने। रक्त और लोहे की नीति भी किसने चलाई? बलबन ने चलाई थी, ठीक है। तो महाराष्ट्र राज्य में सड़कों की लंबाई सबसे क्या है? सर्वाधिक लंबाई है, ठीक है, महाराष्ट्र राज्य की सड़कों की सड़कों की सर्वाधिक लंबाई कौन से राज्य की आपसे पूछे तो महाराष्ट्र राज्य की। तो इसे नेक्स्ट दिया है औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कौन से देश में हुई? औद्योगिक क्रांति हुई थी इंग्लैंड के अंदर, ठीक है, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति हुई थी सबसे पहले। पंजाब का टैगोर किसको कहा जाता है? पूरन सिंह को। तो पूरन सिंह को पंजाब का टैगोर कहा जाता है। और शेरो शेरो पंजाब किसे कहा जाता है? शेरे पंजाब, लाला लाजपत राय को, ठीक है ना। हमने पिछले सेटों के अंदर ये क्वेश्चन किया था। तो सेट नंबर तीस की ओर करते हैं। तो सेट नंबर तीस आता है, दक्षिणावर्त घूमने वाला ग्रह शुक्र तथा अरुण। शुक्र तथा अरुण क्या है? दक्षिणावर्त घूमने वाला ग्रह है। तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना एक मार्च 1916 को हुई थी। आपसे पूछ लेंगे पटना उच्च न्यायालय कब बना था? एक मार्च 1916 को। तो जापान का राष्ट्रीय पशु पूछा इसने, आयुष पशु है जो कौन सा है ये? आयुष, आयुष, ठीक है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल में पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी। कौन से प्रधानमंत्री के काल में पंचवर्षीय योजना शुरू की गई? तो भारत के प्रथम प्राइम मिनिस्टर के काल में, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू के काल में। तो मणिपुर राज्य का राजकीय पशु क्या है? थामिन मरग। क्या है? थामिन मरग, ठीक है। तो भारत 1945 में संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या बना था? सदस्य। ये प्रश्न काफी एग्जाम में मैंने देखा है, भारत कब संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना? 1945 के अंदर, ठीक है ना। तो नेक्स्ट आएगा, मनुष्य के पेशाब में क्या होता है? तो यूरिया होता है भाई, यूरिया मनुष्य के पेशाब में मुख्यतः होता है, ठीक है। तो आपसे ये प्रश्न भी पूछ सकते हैं, मनुष्य का पेशाब कैसा होता है? यूरिया जैसा होता है, ठीक है। तो टाइलिन एंजाइम लार में पाया जाता है। तो टाइलिन एंजाइम किसके अंदर पाया जाएगा? एंजाइम के अंदर। टाइलिन एंजाइम लार में पाया जाता है, ठीक है ना, सॉरी टाइलम एंजाइम है ये। तो टाइलिन एंजाइम है ये, किस में मिलता है? ये लार के अंदर, ठीक है, लार में पाया जाता है टाइलिन एंजाइम। तो नेक्स्ट आता है, फलों और सब्जियों से बने उर्वरक में क्या ज़्यादा होता है? फास्फोरस। तो फास्फोरस होता है सर्वाधिक। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। भारतीय परमाणु ऊर्जा के आयोग के प्रथम अध्यक्ष पूछा इसने, कौन थे ये? Doctor H J Bhabha, doctor H J Bhabha. प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? जनरल मानेकशा। कौन थे? जनरल मानेकशा, ठीक है। तो नेक्स्ट आएगा विद्रोही कवि। तो विद्रोही कवि किसे कहा जाता है? तो विद्रोही कवि कहा जाएगा काजी नजरुल इस्लाम को। काजी नजरुल इस्लाम को क्या कहा जाता है? विद्रोही कवि। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, सांबर लवण झील कौन से राज्य में है? तो ये है राजस्थान के अंदर, ठीक है। सीडो, सीडो का संबंध लघु उद्योग से है। पूछेंगे आपसे सीडो का संबंध किससे है? लघु उद्योग से। तो नेक्स्ट आता है नॉर्मेंडी बीच कौन से राज्य में है? फ्रांस के अंदर, ठीक है।
तो नेक्स्ट प्रश्न हो रहा है आपके सामने, अंडाशय केवल किस में पाया जाएगा? स्त्रियों के अंदर। स्त्रियों के अंदर केवल क्या पाया जाता है? अंडाशय, ठीक है, स्त्रियों में, महिलाओं के अंदर ये पाया जाने वाला भाग है। तो नेक्स्ट आएगा, के मांस को क्या कहा जाता है? पोरक। तो सुअर के मांस को पोरक कहा जाता है। तो आज का अंतिम प्रश्न है तीस नंबर सेट का, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में। तो केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ के अंदर है, ठीक है, उत्तर प्रदेश की राजधानी के अंदर ये बनाया गया, ठीक है। तो दोस्तों तीस सेट के हमने very very most important question किए, ठीक है ना, पच्चीस से तीस तक सेट किए हैं, जो पांच सेट हो गए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके लिए नेक्स्ट एग्जाम के लिए, ठीक है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कर दें नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो के अंदर कुछ कमी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में सुधार कर सकें। तब तक दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।